तेरा मेरा सच पार सुमन शर्मा के साथ कि तेरा मेरा सच जो चैनल है उसको आप लोग करोरों की तैदाद में आप लोग सब्सक्राइब करें और वोगों की तैदाद में देखें जिससे कि ये राश्टरी चैनल बन सके, अंतराश्टरी चैनल बन सके, क्योंकि ये राश्टरबादी हैं और आपको मालूम है कि राश्टरबादी चैनलों से मैं बहुत प्यार करता हूँ तेरा मेरा सच पार सुमन शर्मा के साथ जान बचाने के लिए और आपने उनके पत्तर बरसा दिया जो करोना से डिटेक्ट हो रहा है वह हॉस्पिटल से भाग रहा है भाग के जाओगे कहां किस और भाग रहे हो जिंदकी के और भाग रहे मौत की और भाग रहे हो अगर यह डॉक्टर तुम्हारे लाज नहीं करते और पुली सडकों पे नहीं होती तो चंद लोगों की वज़े से जिनके दिमाट में यह चल रहा है कि हमें नहीं होगा वो हिंदुस्तान के धेर सारे लोगों को लेकर चल बसेंगे देखो मैं उनकी बास समझता हूँ जिनके पास कुछ खाने को नहीं है बच्चों को खिला हो रहा है और ऐसा लग रहा है कि वाकिव में हिंदुस्तान एक दूसरे से दिल से जौडा है लेकिन चंद जोकरों की वज़े से यह बिमारी पहली जाने हैं अगर आपके आक्शन इसे नहीं होते तो पुलीस के लिक एसर नहीं होते पो Εफ़जारों पुलीस वालों को अजारों डॉक्टर्स को, नर्सिस को और आवाम को करोना वायरिस नहीं होता इतने लोगा काम तमाम नहीं होता और अभी तक हम सब वापिस से काम पे लग गए होते है चाइना से शुरू हुआ है, चाइना में कब का खता हो गया लेकिन इन चंदोगों की वज़े से पूरा हिंदुस्तान एक लंबे समय के लिए घर पे बैठेगा मान लिया है बड़े तकत वरवाप बड़े भादुर वाप कि इतने भादुर इतने तकत वरवाप कि आप अपने परिवार वनों को कांदा दोगे उतकी अर्थी उठाओगे इतना जिगर है आपने क्यों आप यम्राज और मलकल मौत बनना चाहते हो और क्यों अपने परिवार के लोगों पे इनन इल्ला है और राम नाम सकते है और ना चाहते हो हर बात के दो पहलू होते हैं इसके भी दोई हैं एक पहलू यह है कि हम सब रहें दूसरा पहलू यह है कि कोई न रहे है आप रिसाइड करो और सब शुक्रिया दा करो पुलीस फोस का डॉक्टर्स का नर्सिस का जो लोग बैंक में काम करते हैं उनका रिस्पेक्ट करो उनको जिनको हुआ है और एतियात रखो कि यह आगे न पहले और दूआ करो कि वो नौबत ना है जहां पर आपको समझाने के लिए मिलिटरी बुलाई जाए तो लेकिन राशिन के लिए जाना पड़ता है अब हमने कुछ वेजिटिबल्स के लिए हमारे एक बहुती अजीज करीवी दोस्त को पास मही पांचे किलमेटर दूर एक गाउ में बेजा राशिन करीदने के लिए तो आजकल पुलीस का बहुत ज्यादा पहरा है जो के बहुत अच्छी बात है बहुत अच्छा काम कर रहे है अब पास तो था उनके पास गाड़ी का तो वो गए उनको पुलीस ने रोका तो इन्होंने क्या किया कि पुलीस वाले से बात करते वे उन्होंने अपना मास निकाल लिया तो पुलीस वालने का उनसे कि ये मास पेनो दूर टो और ये मास पेनो तो उनको समझ में आगया, कि जो नहीं करना था, उनको नहीं राया उनने यह कहानी बयान की और मैंने दिखा कि ये जो कि आपको मना किया गया था करने के लिए वही आपने किया और नहायती बेवकुफी की चीज़ की ता दिमाग से निकल गया है सोचा कि बात कर रहा हूं तो मुझ दिखा के बात करूँ जो कि नहीं करना चाहिए था उस वक्त अब जिसको ये बात समझ में नहीं आरी कि इस को मैं कहां लेके जा रहा हूं वो मेरी बात गोर से सुने किसी भी बीमारी में रिजल्ट पॉजिटिव होना बहुत दुक दाएक बात है और स्पेशली उस बीमारी का जिसका कोई लाज नहीं है लेकिन किसी पॉजिटिव पेशिट के दिमाग में एक नेगेटिव थाट आ जाना एक उसका सियम खो देना होब खो देना वो उससे बरी बात है और जो पॉजिटिव टेस्टिव पेशिट है उसका दुख ना समझना वो एंटी हुमन एंटी इंसानियत है जो पॉजिटिव टेस्टिड पेशिट है उसके बात ये समझ में आ जाती है कि हमने एतियात नहीं रखा गल्दी हमसे हो गई और जो नेगेटिव है और एतियात नहीं रख रहे हैं वो जल्द पॉजिटिव हो जाएंगे ये गैरिंटी है और फिर अपने पूरे खानदान को ये भीमारी दे देंगे खानदान से महले को महले से शहर को शहर से पूरे हंदुस्तान को क्या कहा है गवर्मिन रे कि बाहर मत जाओ सोशल कैढरिंज ना करो यह कहा है न दो स्यारों से ना मिलो isolation में रहो, घर में रहो, परिवार के साथ रहो, परिवार के साथ बग गुजारो इस सब किस के लिए, उनके लिए, नहीं, हम सब के लिए नमाज पढ़ना है घर पे पढ़ो, बुझा पाट करनी घर पे करो बच्वर में ये सीखा था कि भगवान हमारे अंदर है तो अगर भगवान के घर जाना, अल्ला के घर जाना है, परिवार के साथ जाना है तो निकलो भाग, मनना तो एक दिन सब को है, लेगिन क्या कोई मनना चाहता है ये यहाँ पर आके, ये बात चेंज कैसे हुई इंडिया के आवाम को, इंडिया के आबादी को कम करना चाहते हो Starting with your own family तुम्हारे बच्चे, तुम्हारे माता-पिता, तुम्हारे बुजर्ग जिन्होंने तुम्हें पाल पोस्के बड़ा किया है उनके साथ चुरुआत करोगे अब आप बताओ, पुलीस का साथ देना, गरुटर्चर्श का साथ देना, जो लोग बैंकों में काम करते हैं उनका साथ देना, या नहीं अब वो लोग इस बात का जवाब दो, जो कि गवरुण्हेंट की बात नहीं सुन रहे कि वो सही ہے, गलत है, correct है रॉर्ग है negative सोच रहे हैं और positive सोच रहे हो अगर आपके action सही होते तो यह lockdown अभी तक के खतम हो गया होता और करोना वायरिस भी अगर आप ऐसे बाहर नहीं निकलते groups में दोस्तियारों के साथ तो पुलीस वाले आपके पुठों पर डंडा नहीं मर आपको क्या लग रहा है इसमें के पुलीस वालों को मजा रहा है किसने रोका आपको राशन लेने में जाओ ना किसने रोका है खाने पीने का सावा लेने जाओ घर तुरंत आजाओ पास में जाओ किसने रोका है मास पहनो, कलवस पहनो अकेले जाओ गवर्मिन्ट ने ये वादा किया है कि राशन पानी सब को मिलेगा आपको क्या लगता है कि पुलीस वाले डॉक्टर्स नर्सिस जो बैंक में काम कर रहे हैं उनको करोना वाइरस नहीं होगा, उनके परिवार को नहीं होगा लेकिन उनको देखो, फिर भी वो 18-18 गंटे काम कर रहे हैं किसके लिए काम कर रहे हैं? आपके लिए काम कर रहे हैं और वो भी आपको रोखने के लिए नहीं, करोना वाइरस को फैलने से रोखने के लिए कर रहे हैं क्योंकि ये बिमारी उंच नीच जातपात, अमीर गरीब, छोटा बड़ा, कम उमर, हम उमर, बड़ी उमर, कुछ नहीं देखती, आप ये पुलीस वालों की ड्यूटी है, वो निभारें, और आपकी ड्यूटी सिर्फ इतनी है कि आप घर पर बैठें, और वो भी आप नहीं निभारें, मैं कुछ ऐसे लोगों जानता हूं, जो घर के भार कभी नहीं निकलते थे, जब से ही बोला गया है कि घर से बाहर मत निकलो, उन्होंने निकलना शुरू कर दिया है, तेरा मेरा सच पार सुमन शर्मा के साथ, कि तेरा मेरा सच जो चैनल है, उसको आप लोग करोनों की तैदाद में आप लोग सब्सक्राइब करें, और वोगों की तैदाद में देखें, जिससे कि ये राश्टरी चैनल बन सके, अंतराश्टरी चैनल बन सके, क्योंकि ये राश्टरबादी हैं, और आपको मालूम है, कि रास्तरवाजियों से और रास्तरवाजी चैनलों से मैं बहुत प्यार करता हूँ